हेलो दोस्तों, स्वागत है एक बार आपका फिर आपके YouTube channel Ram study point पर। दोस्तों, मेरा नाम है जितेंद्र यादव और जैसा कि आप जानते हैं, हम Ssc gd 2021 के लिए previous year questions कर रहे हैं दोस्तों, जो कि 2019 में एग्जाम हुआ था। तो दोस्तों, अगर इससे पहले आपने सेट नहीं देखे हैं तो उन सेट्स को जरूर देख लेना, आपके एग्जाम्स में बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होंगे दोस्तों। तो पहला क्वेश्चन है दोस्तों हमारे पास, रेगिस्तानी क्षेत्र में किस प्रकार की वनस्पति सामान्य रूप से पाई जाती है? तो ऑप्शन है आपके पास दोस्तों वृक्ष, झाड़ी, हर्बेसियस और बेलें। तो बेल मतलब दोस्तों जैसे बेल जो होती है, जैसे गांव में तोरई की बेल होती है, है ना। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर टू झाड़ी। क्यों हो जाएगा दोस्तों? क्योंकि आपको पता है रेगिस्तान में मिट्टी रेतीली होती है और वहाँ पर ज़्यादातर कैक्टस, झाड़ियाँ वैसे ही पौधे पाए जाते हैं दोस्तों। तो अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन है, विश्व में सबसे बड़ा पेयजल जलाशय कहाँ पर स्थित है? तो दोस्तों ऑप्शन है आपके पास सऊदी अरब, भारत, संयुक्त राज्य अमेरिका और चीन। दोस्तों, दोस्तों आपको राइट आंसर इसका चुनना है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा आपके पास ऑप्शन नंबर बी सऊदी अरब। तो I hope दोस्तों आपको ये क्वेश्चन अच्छा लगा होगा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन है आपके पास, ग्रेट मैन मेड रिवर किस देश में स्थित है? तो मतलब इंसानों द्वारा बनाई गई सबसे बड़ी रिवर किस देश में है दोस्तों? केन्या, लीबिया, इथोपिया और मिस्र। तो दोस्तों आपको इसका राइट आंसर चुनना है। तो इसका दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू यानी कि लीबिया। तो दोस्तों याद रखिएगा ग्रेट मैन मेड रिवर कहाँ पर है? लीबिया में है दोस्तों। तो आइए बात करते हैं दोस्तों इसका क्या है। तो देखिए लिखा है मैन मेड नदी, पाइपों का एक नेटवर्क है जो लीबिया में है ना, क्या करता है, पानी की आपूर्ति करता है दोस्तों। कितने परसेंट आपूर्ति करता है दोस्तों? सत्तर परसेंट पानी इसी से होता है, ग्रेट मैन मेड रिवर से। दोस्तों ये सत्तर परसेंट पानी लीबिया को देता है और इसका जो नेटवर्क है वो कहाँ तक है? सोलह सौ किलोमीटर तक फैला हुआ है। तो दोस्तों पूरे लीबिया में ये सोलह सौ किलोमीटर तक फैला हुआ है इसका जाल। मैन मेड है आपको पता है, और पाइपों का लेना देना है इसका पूरा। तो अगला क्वेश्चन दोस्तों, ऋग्वेद को कितने मंडलों या पुस्तकों में विभाजित किया गया है? तो दोस्तों आपको इसका राइट आंसर चुनना है ऋग्वेद। आप सभी ने पता होगा कि इसमें कितने मंडल हैं। तो दोस्तों आपको राइट आंसर इसका बताना है। तो दोस्तों मैं बताता हूं आपको राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर तीन, दस इसमें मंडल हैं टोटल। आपको क्या करना है दोस्तों, इसका पहला मंडल किससे संबंधित है और लास्ट मंडल किससे संबंधित है वो याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, भारतीय पारंपरिक खेल इंसुकनार किस राज्य से संबंधित है? दोस्तों देखिए अब पैटर्न थोड़ा चेंज हो गया है, पहले बहुत सिंपल सिंपल खेल पूछे जाते थे, अब बहुत अलग अलग जाते हैं। ऑप्शन है आपके पास नागालैंड, मिजोरम, मेघालय और मणिपुर। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर थ्री मिजोरम। तो याद रखिएगा कि इंसुकनार कहाँ का है? मिजोरम का है दोस्तों। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं दोस्तों। अगला जो क्वेश्चन है आपके पास वो है मोड से निम्नलिखित में से किस भारतीय राज्य का पारंपरिक नृत्य है? आप देख रहे हैं दोस्तों नृत्य शैली भी अब बदल चुकी है।
पहले वो आपसे बहुत सिंपल सी नृत्य शैली पूछता था, लेकिन अब उसने हार्ड कर दिया है, क्योंकि मोड से आपने देखा होगा कि हम जनरली इनको नहीं याद करते हैं। तो आपको ये सारे याद रखने हैं दोस्तों। तो मोड से कहाँ की है? नागालैंड की है। तो ये नागालैंड की एक जनजाति द्वारा किया जाता है मोड से। ठीक है दोस्तों, अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला जो क्वेश्चन है दोस्तों वो ये है, देखो लोसोंग, ये भी देखो आपको त्यौहार भी बदल दिए गए हैं। लोसोंग निम्नलिखित में से किस भारतीय राज्य का एक त्यौहार है? तो गोवा, मेघालय, अरुणाचल प्रदेश और सिक्किम। तो दोस्तों आप देख रहे हैं कि थोड़ा अब हटके पूछा जाता है त्यौहार, क्योंकि पुराने त्यौहार सभी को याद हो गए हैं, पुराने नृत्य सभी को याद हो गए हैं, तो अब पैटर्न थोड़ा चेंज हो गया है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर सिक्किम। तो याद रखिएगा, अब आप अगर याद करेंगे तो कुछ हटके याद कीजिएगा। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, किसी भी परिसंकट में नियोजन में काम करने के लिए चौदह वर्ष से कम उम्र के बच्चों का निषेध भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में वर्णित है? कहने का मतलब यह दोस्तों कि चौदह वर्ष से छोटे बच्चों को आप ऐसे काम पर नहीं लगा सकते जहां पर खतरा होता है। तो ये निषेध है दोस्तों, नहीं लगा सकते। तो निषेध किसमें है, ये कौन से आर्टिकल में है? तो दोस्तों ये है आर्टिकल 24 में, जिसमें ये बोला गया है कि ये कानूनन अपराध है कि अगर किसी चौदह साल से छोटे बच्चे को काम पर लगाया जाता है। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन है why I am a Hindu. कहने का मतलब मैं कि मैं एक हिंदू क्यों हूँ, पुस्तक के लेखक कौन है? ऑप्शन है शशि थरूर, अमीश त्रिपाठी, चेतन भगत, दुर्जय दत्ता। तो दोस्तों आपको राइट आंसर इसका चुनना है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा शशि थरूर। तो दोस्तों आपको पता चल गया होगा कि I am why I am a Hindu, इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन है निम्नलिखित में से पल्लव राजवंश की राजधानी कौन सी थी? तो दोस्तों ये बहुत ही इंपॉर्टेंट राजवंश रहा है पल्लव, पूछा जा सकता है इसका पहला शासक कौन था, ये भी पूछा जा सकता है, याद रखिएगा। तो राजधानी आपको भी बतानी है। टोटल ऑप्शन है कलकत्ता, विशाखापट्टनम, कांचीपुरम और तंजावुर। तो दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर थ्री यानी कि कांचीपुरम। याद रखिएगा पल्लव राजवंश की राजधानी कौन थी? कांचीपुरम। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों आपके पास, टमाटर में कौन सा अम्ल यानी कि एसिड मौजूद होता है? तो दोस्तों जब हम टमाटर खाते हैं तो उसमें कौन सा एसिड हमें मिलता है? तो लिखा हुआ है maleic acid, sulphonic acid, tartaric acid और ऑक्सिलिक एसिड। तो दोस्तों आप सभी को पता होगा कि इसमें टमाटर में ऑक्सिलिक एसिड पाया जाता है। दोस्तों एक और क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है दोस्तों कि टमाटर का लाल रंग, टमाटर का लाल रंग किसके कारण होता है? तो दोस्तों याद रखिएगा टमाटर का लाल रंग लाइकोपिन के कारण होता है। याद रखिए दोस्तों लाइकोपिन, इसका राइट आंसर हो जाएगा लाइकोपिन। तो चलिए दोस्तों अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन है भारत में जीएसटी कब लागू हुआ था दोस्तों? तो ऑप्शन है 2 अक्टूबर 2015 को, 8 नवंबर 2016 को, 1 जुलाई 2017 को, 15 अगस्त 2014 को। तो जो दोस्तों आप सभी को पता होगा जीएसटी नरेंद्र मोदी के कार्यकाल में जीएसटी 1 जुलाई 2017 को लागू किया गया था। दोस्तों एक क्वेश्चन और आपसे ये बन सकता है यहाँ पर कि जीएसटी की फुल फॉर्म क्या है।
तो वैसे तो आप सभी को पता होगी, लेकिन मेरा फर्ज है एक बार मैं आपको फिर बता देता हूँ। Goods and service tax, GST की फुल फॉर्म क्या है दोस्तों? गुड्स एंड सर्विस टैक्स, जो कि 1 जुलाई 2017 को हमारे पूरे देश में लागू हो गई थी। अगला क्वेश्चन है, धूपगढ़ चोटी भारत के किस राज्य में स्थित है? तो देखिए ऑप्शन है आपके पास गुजरात, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश और राजस्थान। तो दोस्तों धूपगढ़ आप सभी को पता होगा धूपगढ़ कहाँ की ऊंची चोटी है दोस्तों? तो यह है दोस्तों मध्य प्रदेश की, यानी कि आपका जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो होगा मध्य प्रदेश। याद रखिएगा धूपगढ़ कहाँ की है? मध्य प्रदेश की है। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन है आपके पास, निम्नलिखित में से श्रीलंका का राष्ट्रीय खेल कौन सा है? दोस्तों इससे पहले मैंने एक सेट कराया आपको, उसमें अमेरिका का पूछा था जिसमें बेसबॉल था। आई होप आपको इसका राइट आंसर पता होगा। ऑप्शन है आपके पास हॉकी, क्रिकेट, बास्केटबॉल और वॉलीबॉल। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर्थ वॉलीबॉल। याद रखिएगा श्रीलंका का कौन है? वॉलीबॉल। अमेरिका का कौन है? बेसबॉल। याद रखिएगा, ठीक है दोस्तों। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। भारत का तो आप सभी को पता होगा क्या है दोस्तों, हॉकी है। अगला क्वेश्चन है आपके पास, किसी एक व्यक्ति को भारतीय सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश के रूप में नियुक्त होने के लिए उच्च न्यायालय में कितने वर्षों तक अभ्यास करना अनिवार्य है? तो अभ्यास का मतलब दोस्तों है कि उसे उच्च न्यायालय में कितने दिन का आ, काम करने का अभ्यास होना चाहिए, यानी कि आप कह सकते हैं अभ्यास होना चाहिए। तो दोस्तों आपको पता होगा कि 10 साल 10 साल तक अगर किसी ने उच्च न्यायालय में काम किया है दोस्तों तो वो कहां पर जाकर बन सकता है? वो आपके हाई कोर्ट यानी कि उसमें जाकर, सॉरी सुप्रीम कोर्ट में बन सकता है। तो अगला क्वेश्चन है दोस्तों आपके पास, हरित क्रांति निम्नलिखित में से किस राष्ट्र में पहले शुरू की गई थी? ऑप्शन है मैक्सिको, ब्राजील, चिली और अर्जेंटीना। तो दोस्तों हरित क्रांति की जो शुरुआत हुई थी सबसे पहले दोस्तों हुई थी वो मैक्सिको में, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा मैक्सिको। भारत में भी हुई थी दोस्तों, आपको याद होगा किसने करवाई थी, मैंने आपको सारा बता रखा है, पिछले सेट में जरूर देख लेना। अगला क्वेश्चन है आपके पास, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना किस शहर में हुई थी? कलकत्ता, राजकोट, मद्रास और बंबई। तो दोस्तों आप सभी को पता होगा कि अठारह में ए ओ ह्यूम द्वारा बंबई में कांग्रेस की स्थापना की गई थी। आईएनसी यानी कि इंडियन नेशनल कांग्रेस की स्थापना कब हुई थी? अठारह में किसके द्वारा की गई थी? तो ए ओ ह्यूम द्वारा। कहां पर की गई थी? बंबई में। तो दोस्तों याद रखिएगा बंबई अधिवेशन में इसकी स्थापना हुई थी। अगला क्वेश्चन है, एफएम रेडियो का पेटेंट किसने कराया था? तो Thomas Alva Edison, Edwin H Armstrong, Nikola Tesla, John Logie Baird. तो दोस्तों एफएम, एफएम की आपको फुल फॉर्म भी याद रखनी है, एक क्वेश्चन एग्जाम में एफएम की फुल फॉर्म भी पूछी गई थी दोस्तों। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों option number second, Edwin H Armstrong. देखिए दोस्तों समझते हैं कि एफएम क्या है और एडविन एच आर्मस्ट्रॉन्ग कौन थे। तो दोस्तों एडविन हावर्ड आर्मस्ट्रॉन्ग, आपका इनको पता चल गया होगा, जन्मदिन देखो 1890 में हुआ था इनका जन्म, उन्नीस सौ चौवन में इसकी मृत्यु हो गई थी। अमेरिकन इलेक्ट्रिकल इंजीनियर थे दोस्तों, ये आविष्कारक भी थे। एफएम की फुल फॉर्म होती है फ्रीक्वेंसी मॉड्यूलेशन। दोस्तों याद रखिएगा ये सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं दोस्तों। अगला जो क्वेश्चन है आपके पास वो ये है, भारतीय संसद द्वारा भगोड़ा आर्थिक अपराधी अधिनियम कब पारित किया गया था? 2016, बारह, दो हज़ार चौदह और 2018। दोस्तों भगोड़ा अधिनियम का मतलब आप समझ रहे होंगे कि कुछ लोग हमारे देश से पैसा लेकर भाग जाते हैं, जैसे नीरव मोदी एयर इंडिया के जो मालिक थे वो भी भाग गए थे दोस्तों। तो ये सब आपको याद रखना है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा 2018। बात करते हैं भगोड़ा आर्थिक अपराधी अधिनियम क्या है। तो दोस्तों इसका जो उद्देश्य है वो ये है कि वर्ष 2018 में इस कानून को लाने का मूल उद्देश्य कानूनी कार्रवाई से बचने के लिए देश छोड़कर भागने वाले आर्थिक अपराधों को रोकने के लिए था। दोस्तों हाल ही में प्रवर्तन निदेशालय द्वारा भगोड़ा आर्थिक अपराधी अधिनियम के तहत हीरा कारोबारी नीरव मोदी की लगभग तीन सौ उनतीस पॉइंट छियासठ करोड़ की संपत्ति जब्त कर ली गई थी दोस्तों। तो नीरव मोदी जो थे वो पीएनबी से 2 अरब डॉलर, दोस्तों पैसे नहीं डॉलर लेकर भाग गए थे, जिनको बाद में पकड़कर कहाँ ब्रिटेन की जेल में बंद कर दिया गया है। तो दोस्तों और इसके पहलुओं पर बात कर लेते हैं। तो देखिए लिखा हुआ है कुछ प्रमुख बिंदु। देश में पहली बार भगोड़ा आर्थिक अपराधी अधिनियम के तहत किसी संपत्ति को जब्त किया गया। तो दोस्तों वो पहले व्यक्ति कौन है जिनकी संपत्ति जब्त की गई? नीरव मोदी। मुंबई की एक विशेष अदालत द्वारा संपत्ति को जब्त करने के लिए केंद्रीय अन्वेषण ब्यूरो, अन्वेषण मतलब दोस्तों इंक्वायरी, को अधिकृत किया गया था। इन संपत्तियों को भगोड़ा अपराधी अधिनियम 2018 के तहत जब्त किया गया था। वर्तमान में नीरव मोदी 2019 से लंदन में गिरफ्तार होने के बाद ब्रिटेन के जेल में बंद हैं। ये सारे पॉइंट्स आपको दोस्तों याद रखने हैं। तो चलिए दोस्तों अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। तो दोस्तों अगला क्वेश्चन है आपके पास, ऐतिहासिक फव्वारा गुलजार हौज निम्नलिखित में से किस भारतीय शहर में स्थित है? तो दोस्तों आपके पास ऑप्शन है अजमेर, दिल्ली, हैदराबाद और लखनऊ। तो दोस्तों आपको इसका राइट आंसर बताना है। इससे पहले मैं चार मीनार के बारे में बात कर चुका हूं दोस्तों, तो इसका भी राइट आंसर वही है हैदराबाद, और चार मीनार का भी राष्ट्रीय मतलब आंसर क्या था दोस्तों? हैदराबाद। दोनों पॉइंट्स इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये है आज के टाइम में भारत सरकार के द्वारा घोषित न्यूनतम समर्थन मूल्य एमएसपी कितनी फसलों के लिए दिया जाएगा? 20, 15, 25 और 30। दोस्तों एमएसपी ये बहुत बड़ा मुद्दा है, आपको पता किसान और सरकार के बीच में आंदोलन चल ही रहा है दोस्तों। तो इसका राइट आंसर है 25, यानी कि 25 फसलों के लिए एमएसपी की घोषणा की गई है दोस्तों। I hope आपको ये प्रैक्टिस सेट अच्छा लगा होगा, और अगर अच्छा लगा है तो अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तब तक के लिए बाय दोस्तों, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में।